नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Examophobia में। जैसा कि आप लोगों से हम लोगों ने प्रॉमिस किया था कि हम लोग UPPCS preliminary exam जिसका नोटिफिकेशन आ चुका है और जिसका एग्ज़ाम 17 मार्च को दिखाया जा रहा है, तो इसके देखते हुए हम लोग विभिन्न संस्थानों के मॉडल टेस्ट पेपर सॉल्व करेंगे। तो उसी के तहत drishti ias संस्थान के मॉडल टेस्ट पेपरों की एक सीरीज़ हम लोग लेके आए हैं और इस बार UPPCS में वैकेंसी अच्छी खासी है मित्रों। जैसा कि आप लोग नोटिफिकेशन में देख रहे होंगे अभी 220 है, लेकिन इनका जब तक फाइनल आएगा तब तक ये वैकेंसी आपकी प्लस 500 हो जाएंगी और उसमें भी एसडीएम, डिप्टी एसपी और नायब तहसीलदार के अच्छे खासे पद आए हैं और काफ़ी लंबे समय बाद ऐसी वैकेंसी आई है, क्योंकि इससे पहले 2018 में ये वैकेंसी आई थी। तो हमारे लिए UPPCS भी काफ़ी महत्वपूर्ण एक <clears throat> पड़ाव है अपने भविष्य को सिक्योर करने के लिए। तो इसी के लिए हम लोग प्रैक्टिस स्टार्ट कर देते हैं और चूंकि समय कम है तो अभी से ही मित्रों जुट जाना है और जो भी आपके डाउट वगैरह होंगे उसके लिए अलग से हम लोग, हमारी टीम एक डाउट सेशन भी लेके आएगी और अन्य जैसे पेपर का एनालिसिस, लास्ट ईयर्स के पेपर्स और आपके अन्य पेपर जैसे सपोज that आपका करंट अफेयर है तो करंट अफेयर से रिलेटेड अलग-अलग क्लासिफाइड किया जाएगा उसे और उसमें आपका पॉलिटी से related current affair, science tech से रिलेटेड करंट अफेयर, ये सारे करंट अफेयरों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल हम लोग drishti ias संस्थान का मॉडल टेस्ट पेपर नंबर पहला सॉल्व करते हैं और देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चंस इसमें किए गए हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि <clears throat> UPPCS में 150 क्वेश्चन होते हैं। कितने होते हैं मित्रों? 150 क्वेश्चन। ठीक है, तो इन 150 क्वेश्चनों को देखते हैं हम लोग और पहला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। इस बार वाले पेपर में जो आपकी शिकायत रहती है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन दिखाइए, तो इस बार चूंकि दोनों साथ-साथ हैं तो दोनों वर्जन भी हम लोग लेते हुए चलेंगे। Okay, let's we start our first question. क्या है हिंदी वर्जन में देखते हैं पहले। इलाहाबाद की संधि के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? जैसा कि आप लोग जानते हैं बक्सर युद्ध के बाद, बक्सर यानी 1764 में जो युद्ध हुआ था उसके बाद अंग्रेजों ने तीन लोगों के साथ इलाहाबाद संधि, जो बक्सर युद्ध हुआ था उसमें इलाहाबाद संधि परिणाम स्वरूप हुई थी, जिसमें सिराजुद्दौला यानी अवध के नवाब और आपके क्या नाम है मुगल बादशाह के बीच ये संधि हुई थी और अंग्रेजों के बीच रॉबर्ट क्लाइव के मध्य। तो देखते हैं इसमें क्या-क्या दिया है स्टेटमेंट। तो पहला स्टेटमेंट है इलाहाबाद और कड़ा ने सम्राट शाह आलम द्वितीय को सौंप दिए गए। क्या कहा गया रहा है? इलाहाबाद और कड़ा किसे सौंप दिए गए हैं? शाह आलम को।
ठीक है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। इलाहाबाद और कड़ा मुगल बादशाह को मिल दिए गए थे, शाह आलम को मिल गए थे। नेक्स्ट आता है, शाह आलम द्वितीय ने युद्ध खर्च की भरपाई के लिए East India Company East India Company को बंगाल और बिहार की दीवानी देने का फरमान जारी करने में सहमति व्यक्त की थी। तो यदि हम युद्ध खर्च की बात करें तो यहाँ युद्ध खर्च में बंगाल और बिहार की दीवानी से कोई मतलब नहीं था, बल्कि एक मुश्त राशि मुगल बादशाह को देनी पड़ी थी और वो एक मुश्त राशि थी कितनी? 26 लाख रुपए। कितनी देनी पड़ी थी? 26 लाख रुपए के वार्षिक भुगतान के बदले ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी का फरमान जारी करने में सहमति व्यक्त की गई थी। ठीक है, 26 लाख रुपए अगर आप नहीं देते हैं वार्षिक तौर पर एनुअली तो आपको ये दीवानी देनी पड़ेगी। यानी ये स्टेटमेंट आपका क्या है? अर्ध सत्य है, यानी गलत है। तो यहाँ पर केवल एक स्टेटमेंट सही है, तो एक स्टेटमेंट का मतलब है पहला स्टेटमेंट सही है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इंग्लिश में देख लें पहले हम लोग। <clears throat> क्या है इंग्लिश में हमारा नेक्स्ट क्या है? निम्नलिखित अधिनियमों पर विचार कीजिए और उन्हें उनके अधिनियमन के वर्ष के संबंध में कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ठीक है, तो देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे मित्रों ये कुछ अधिनियम दिए गए हैं। तो यदि हम इस अधिनियम के बारे में बात करें तो कारखाना अधिनियम कब आया था? 1947 में। शारदा अधिनियम की बात करें तो ये आया था 1929 में। कब आया था? 1929 में। दहेज अधिनियम की बात करें तो ये आया था 1961 में। विशेष विवाह अधिनियम के बारे में बात करें तो ये आया था 1954 में। तो इस तरह आपके ये दिए गए हैं। तो अब आपको कालानुक्रम के अनुसार स्थापित करना है। तो मित्रों सबसे पहले अगर हम बात करें तो शारदा आया था, यानी दो पहले होगा। उसके बाद हमारा दहेज आया था, यानी एक पहले होगा। उसके बाद <clears throat> हमारा 1944 विशेष अधिनियम यानी चार पहले होगा। और फिर हमारा होगा तीसरा यानी दो एक चार तीन। और दो एक चार तीन हमारे किस ऑप्शन में है? बी ऑप्शन में है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा मित्रों? हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं इंग्लिश में भी question. Who among the following British officials suppressed the revolt of 1857 in Bihar? यानी बिहार में बताना है निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश अधिकारी ने बिहार में के विद्रोह को दबाया था। किस ब्रिटिश अधिकारी ने बिहार का विद्रोह दबाया था? तो यहीं पे यदि हम बात कर लें कि किसने दबाया है तो ऑप्शन ए में जॉन निकोलसन हैं, बी में जनरल ह्यूज रोज हैं, सी में सर कॉलिन कैम्बेल हैं और डी में विलियम टेलर हैं। तो यदि हम बात करें जॉन निकोलसन के बारे में तो मित्रों इन्होंने दिल्ली में विद्रोह दबाया था। कहाँ पर दबाया था मित्रों? दिल्ली में। जनरल ह्यूरोस के बारे में अगर हम बात करें तो जनरल ह्यूरोस ने झांसी और ग्वालियर में दबाया था। झांसी और ग्वालियर में ये विद्रोह दबाया था। यदि हम सर कैम्पल कैम्बेल के बारे में बात करें तो इन्होंने कानपुर में विद्रोह दबाया था। कहाँ पर मित्रों? कानपुर में। और यदि हम बात करते हैं विलियम टेलर की तो इन्होंने कुंवर सिंह यानी बिहार में विद्रोह दबाया था। तो इस तरह यहाँ किसकी बात पूछी गई है मित्रों? बिहार की पूछी गई है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा? हमारा ऑप्शन डी सही होगा। Option D is the right answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फोर, उसे देखते हैं। सूची एक यहाँ पर दी गई है और एक सूची दो है। सूची एक और सूची दो को मिलाना है और बताना है कि कौन सी घटनाएँ हैं। जहाँ तक हमें लग रहा है कि ये किस लॉर्ड के टाइम पे हुई होगी। सिल्वर्ट बिल, काकोरी षड्यंत्र, लखनऊ समझौता और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस। तो अगर हम यहाँ पे बात करें इल्बर्ट बिल विवाद लॉर्ड रिपन के टाइम पे हुआ था। यहीं पर देख लें अगर हम लोग, लॉर्ड रिपन के टाइम पे हमारा इल्बर्ट विवाद हुआ था। काकोरी षड्यंत्र के बारे में अगर हम बात करें, किसके बारे में? काकोरी षड्यंत्र के बारे में, तो ये हुआ था 18, अगर यहाँ पे बात करते हैं हम लोग इल्बर्ट बिल 1887 के आसपास और ये 1925 के आसपास, तो यहाँ पे लॉर्ड रीडिंग थे। कौन थे मित्रों? लॉर्ड रीडिंग थे यहाँ पर। लखनऊ समझौते के बारे में अगर हम बात करें तो लखनऊ समझौता लॉर्ड चेम्सफोर्ड के टाइम पे हुआ था। किसके? लॉर्ड चेम्सफोर्ड के टाइम पे हुआ था, ठीक है। और यदि हम प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस के बारे में बात करें तो ये <clears throat> डायरेक्ट एक्शन डे ये लॉर्ड वेवल के टाइम पे हुआ था। किसके टाइम पे? लॉर्ड वेवल के टाइम पे। तो ये है वॉइसरॉय जिनके टाइम पे हुआ था। तो ये घटनाएँ हैं, ये वॉइसरॉय हैं। क्या हैं? वॉइसरॉय। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या है हमारा और उसको समझते हैं। तो मित्रों जो हमारा क्वेश्चन है वो देखिए बिल्कुल सही क्वेश्चन यही है कि आपको बताना है किसके कौन से टाइम पे हुआ था। तो लॉर्ड वेवल आपको बता ही दिया है, प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस क्या हुआ था इनके टाइम पे? प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस हुआ था। यहाँ पर क्या हुआ था? प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस। ओके, लॉर्ड चेम्सफोर्ड के बारे <clears throat> में अगर हम बात करें तो ये लखनऊ समझौता हुआ था। क्या हुआ था मित्रों? लखनऊ समझौता।
लॉर्ड रीडिंग के बारे में बात करें तो काकोरी कांड हुआ था। यहाँ पर क्या हुआ था? काकोरी कांड। और लिबर्ट के बारे में, लॉर्ड रिपन के बारे में बात करें <clears throat> तो यहाँ पर इल्बर्ट विवाद हुआ था। क्या हुआ था मित्रों? इल्बर्ट विवाद हुआ था। तो इस तरह हमारा यहाँ पर आंसर बनता है। देखते हैं कौन सी सूची किस पर मिलती है। तो ये सूची जो मिल रही है इसका आंसर होगा ए। क्या होगा मित्रों? A is the right answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है। निम्नलिखित में से कौन वाइकोम सत्याग्रह से संबंधित है? ठीक है, कहाँ? वाइकोम सत्याग्रह। तो वाइकोम सत्याग्रह के अगर हम बारे में बात करें तो सामंती रीति रिवाजों और सैन्यवादी व्यवस्था के विद्रोह के रूप में ये विद्रोह हुआ था। यानी सामंतवाद के खिलाफ ये विद्रोह किया गया था। किसके खिलाफ? सामंतवाद के और रीति रिवाजों के विरुद्ध ये विद्रोह किया गया था। तो इस विद्रोह में अगर हम देखें P Krishna Pillai, okay, K G Masruwala, K Kelappan और मातंगनी हजारा। <clears throat> तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो वाइकोम, ठीक है, वाइकोम विद्रोह जो हुआ था वो किसके नेतृत्व में हुआ था? के केलप्पन के नेतृत्व में हुआ था। ठीक है, और अगर ये हम बात करें तो ये इसमें कब हुआ था? तीस सितंबर उन्नीस सौ चौबीस में। किसमें? तीस सितंबर उन्नीस सौ चौबीस में। तो यहाँ पे मित्रों ये भी फैक्ट जानने की बात है कि यहाँ पर यानी दो हज़ार चौबीस यानी इस वर्ष यो बनाया जा रहा है तो कोलप्पम शताब्दी वर्ष, वाइकोम सत्याग्रह शताब्दी वर्ष मनाया जा रहा है। इस वर्ष क्या मनाया जा रहा है? वाइकोम सत्याग्रह शताब्दी वर्ष। ठीक है, ये आपका करंट यहाँ पे तैयार होता है एक तरह से। अगर आपसे पूछा जाए तो वाइकोम सत्याग्रह 30 सितंबर 1924 में जो पुराने रीति रिवाज थे, जिनमें मंदिरों में प्रवेश, छुआछूत और सामंतवादी जो व्यवस्था थी उसके खिलाफ किया गया था। और इस विद्रोह को जो हुआ था वो 1924 में हुआ था। तो इसलिए इस वर्ष यानी 2024 को वाइकोम दिवस के वर्ष शताब्दी सत्याग्रह वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। ठीक है मित्रों, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स पर। क्या है जरा सिक्स को समझते हैं। <clears throat> नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए और दूसरे का कारण बताया गया है, तो आपको बताना है कौन सा बात इसमें सही है। डच और ईस्ट इंडिया कंपनियों दोनों ने मसूलीपट्टनम शहर को नियंत्रित करने का प्रयास किया, ये बात क्या है? बिल्कुल सही है। कारण क्या है? इसे सत्रहवीं शताब्दी में पश्चिमी तट का सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह बन गया था। सत्रहवीं शताब्दी में सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह बन गया था। तो अगर हम मसूलीपट्टनम के बारे में बात करें तो मसूलीपट्टनम जो है वो आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है मित्रों?
कहाँ पे पड़ता है? आंध्र प्रदेश में, इस तरफ। तो आप अगर देख रहे होंगे तो ये जो तट है, जहाँ तक मुझे लग रहा है ये भारत का कौन सा तट है? पूर्वी तट। और पश्चिमी तट क्या है? ये है। तो यहाँ पर जो तट के बारे में बात की वो बिल्कुल क्या है? गलत है, जबकि पहला कथन बिल्कुल सही है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। ए सही है, आर उस क्या है? गलत है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्या कह रहा है सेवन, इसे समझते हैं। Which of the following event is not related tenure of the Lord Curzon. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल से संबंधित माइंडेड नहीं है? ऑप्शन ए बंगाल विभाजन, बिल्कुल लॉर्ड कर्जन था। लोक सेवा मंडल का गठन, ओके। अकाल आयोग का गठन, ओके। हंटर आयोग का गठन। तो मित्रों यहाँ पर यदि हम बात करें <clears throat> Hunter आयोग जो शैक्षिक पद्धति के लिए बनाया गया था और ये 1882 में बना था। कब बना था? 1882 में। जबकि कर्जन का कार्यकाल आपका स्टार्ट होता है 1899 से 1905 तक। तो इसमें कहीं नहीं आ रहा है, तो इसका ऑप्शन क्या होगा मित्रों? इसका ऑप्शन बी बिल्कुल, डी बिल्कुल सही होगा। क्या होगा? डी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं <clears throat> question number eight क्या है समझें जरा। लाला लाजपत राय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट, उन्होंने वर्ष 1921 में सर्वेंट्स ऑफ पीपुल सोसाइटी की स्थापना की। क्या की? 1921 में सर्वेंट्स पीपुल की स्थापना की। ओके, उन्होंने स्वराज पार्टी के गठन में भी भाग लिया। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कि <clears throat> कौन से कथन सही हैं, तो यहाँ पर यदि हम बात करें लाला लाजपत राय के संदर्भ में 1921 में सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी के गठन की स्थापना की थी, ये कथन बिल्कुल सत्य है। और चूंकि स्वराज पार्टी 1923 में बनी थी और इस स्वराज पार्टी में सी आर दास, मोतीलाल नेहरू और लाला लाजपत राय का सहयोग पूर्णतः था, तो ये भी बात बिल्कुल क्या है, सही है। यानी यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या निकलेगा? C is the right answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन, उसे समझते हैं। श्रमिक आंदोलनों <clears throat> श्रमिक संघ आंदोलन की शुरुआत से पहले भारत का पहला श्रमिक नेता किसे माना जाता है? नारायण मेघाजी लोखंडे, लाला लाजपत राय, बीपी वाडिया, सेरा सोराबजी सापुरजी बंगाली को। तो यहाँ पर यदि बात करें तो श्रमिक संघ आंदोलन भारत में जो स्टार्ट हुए थे वो 1890 में एम एम एन एम लोखंडे के नेतृत्व में हुए थे, ठीक है। और उन्होंने इसके लिए एक मिल बनाई थी, वो सॉरी एक संगठन बनाया था। क्या संगठन का नाम था? बॉम्बे मिल एसोसिएशन। क्या था? बॉम्बे मिल एसोसिएशन। क्या था मित्रों? बॉम्बे मिल एसोसिएशन। ओके, तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा? Option A is the right answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। क्या कह रहा है टेन, उसे समझते हैं। जमींदारी प्रथा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसने निश्चित किराए या आदि भोग अधिकारों के प्रावधान के बिना सदस्यों की भूमि अधिकारों को स्थायी रूप से स्थापित कर दिया। बी, इसे वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा स्थायी बंदोबस्त के माध्यम से पेश किया गया था। सी, इस व्यवस्था के अंतर्गत भू राजस्व सीधे किसानों को वसूला जाता था। डी, यह बंगाल उड़ीसा में प्रचलित था। तो यहाँ पे आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल सही नहीं है। तो यहाँ पे यदि हम बात करें जमींदारी व्यवस्था में सीधे एक वसूलने के लिए जमींदार को तैयार किया जाता था, ये सीधे किसानों के द्वारा नहीं वसूला जाता था। सीधे किसानों के द्वारा अगर हम वसूलने की बात करें तो वो वसूला जाता था रैयतवाड़ी बंदोबस्त में। इसके अलावा जो नॉर्थ इंडिया में शुरू की गई थी वो आपकी महालवाड़ी व्यवस्था थी, जिसमें क्या था, जिसमें एक गांव, एक महाल, एक मोहल्ले को में से वसूला जाता था। ठीक है, यहाँ पर सीधा जमींदारों के लिए था, तो कौन सा सही नहीं है? यहाँ पर सी ऑप्शन सही नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बताइए कांग्रेस के संबंध में निम्नलिखित कथन क्या है? लाला लाजपत राय को ए I T U C के पहले महासचिव के रूप में चुना गया था। All India Trade Union Corporation के पहले महासचिव लाला लाजपत राय बनाए गए थे। ये स्टेटमेंट नंबर पहला है। ठीक है, दूसरा, कांग्रेस ने वर्ष उन्नीस सौ बाईस में गया के अधिवेशन में ए I T U C के गठन का स्वागत किया था और इसकी सहायता से एक समिति का गठन किया था। तो यहाँ पर लाला लाजपत राय के संबंध में जो ए I T U C के महासचिव को बात की गई है वो लाला लाजपत राय नहीं, वो बनाए गए थे दीवान चमन लाल बजाज को। ठीक है, किसे? चमन लाल को बनाया गया था। यानी पहला स्टेटमेंट हमारा क्या हो जाता है, गलत हो जाता है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल सही होता है। यानी ऑप्शन कौन सा सही है, B is the right answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर, देखते हैं ट्वेल्व क्या कह रहा है।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हंटर शिक्षा आयोग, चार्ल्स वुड डिस्पैच, ली आयोग, रेले आयोग, इनका सही कालानुक्रम बताइए। तो अगर हम बात करें हंटर, तो मैंने अभी तुम्हें कुछ देर पहले ही बताया था मित्रों, अठारह सौ बयासी में है। चार्ल्स डिस्पैच के बारे में बात करें तो ये अठारह सौ चौवन में है। ली आयोग के बारे में बात करें तो उन्नीस सौ चौबीस में है। रेले आयोग के बारे में बात करें तो ये उन्नीस सौ दो में है। तो आपके सामने पूरा क्लियर, क्लियर पिक्चर है। कौन सा पहले बना है? चार्ल्स वुड डिस्पैच। उसके बाद कौन सा बना है? हंटर कमीशन। उसके बाद कौन सा बना है? रेले आयोग। उसके बाद कौन सा बना है? ली आयोग। यानी दो एक चार तीन। तो यहाँ पर यदि आप ऑप्शन में जाएंगे तो ऑप्शन में आपको बी मिलेगा, दो एक चार तीन। ओके मित्रों, नेक्स्ट, ठीक है। <clears throat> अगर हम इसके बारे में बात कर दें तो इसे बोला जाता है अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा। क्या है? भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा, मैग्ना कार्टा बोला जाता है। ठीक है मित्रों, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा है। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर चलते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है थर्टीन। पावना विद्रोह के संबंधित हैं जमींदारों की दमनकारी नीतियां, पावना में कानून व्यवस्था का अभाव, दलित वर्ग का आंदोलन, सांप्रदायिक दंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कौन सी बात पावना विद्रोह से संबंधित है। तो मित्रों, पावना विद्रोह जो हुआ था पूर्वी बंगाल में, वो जमींदारों की दमनकारी नीतियों के कारण हुआ था। किसके कारण हुआ था? जमींदारों की दमनकारी नीतियों के कारण। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। क्या है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन? यूपी किसान सभा का गठन किया गया उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ इक्कीस। तो यूपी विधानसभा का, सॉरी, किसान सभा का गठन उन्नीस सौ अठारह में किया गया था। इंद्र नारायण द्विवेदी, गौरी शंकर मिश्र और मदन मोहन मालवीय ने। किसने किसने किया था? इंद्र नारायण द्विवेदी, गौरी शंकर, गौरी शंकर और मदन मोहन मालवीय। किसने? मदन मोहन मालवीय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर चलते हैं। किस पर? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन? वॉरेन हेस्टिंग्स ने निम्नलिखित उद्देश्यों से कलकत्ता मदरसा की स्थापना की। भारत में प्राच्य शिक्षा में रुचि को पुनर्जीवित करना, कंपनी के दरबार में ब्रिटिश प्रशासन की सहायता के लिए योग्य भारतीयों को तैयार करना। फिफ्टीन पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है।
वॉरेन हेस्टिंग्स ने निम्नलिखित उद्देश्यों से उद्देश्य के से कलकत्ता मदरसा की स्थापना की। ऑप्शन ए, भारत में प्राच्य शिक्षा में रुचि को पुनर्जीवित करना, कंपनी के दरबार में ब्रिटिश प्रशासन की सहायता के लिए योग्य भारतीयों को तैयार करना, स्थानीय भाषा में शिक्षा को बढ़ावा देना, बेहतर प्रशासन के लिए ब्रिटिश नागरिकों को मुस्लिम रीति रिवाज और कानूनों में प्रशिक्षित करना। तो वॉरेन हेस्टिंग्स ने कलकत्ता मदरसे की स्थापना कंपनी के दरबार में ब्रिटिश प्रशासन की सहायता के लिए योग्य भारतीयों को तैयार करना, ये बिल्कुल सही उत्तर है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। क्या कह रहा है? सांप्रदायिक पंचायत के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? यह लोथियन समिति की सिफारिशों पर आधारित था। किसकी समिति में? लोथियन समिति की सिफारिश पर आधारित था। बी, सभी प्रांतों में महिलाओं के लिए 33% सीटें आरक्षित थीं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें, ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमसे मैकडोनल्ड ने 6 अगस्त 1932 में ये एक समिति बनाई थी सांप्रदायिक पंचायत की घोषणा के लिए, और इस समिति को फ्रेंचाइज समिति या लोथियम समिति कहते हैं। किसे? फ्रेंचाइज समिति या लोथियम समिति कहते हैं। यानी ये स्टेटमेंट पूर्णतः क्या है? सही है। और इसमें क्या किया गया था, अगर हम समिति के बारे में बात करें तो इसमें दलित वर्गों के लिए और अल्पसंख्यक मुस्लिम को छोड़कर जो और अल्पसंख्यक हैं उनके लिए रिजर्वेशन की बात की गई थी, जैसी 1909 के अंतर्गत मार्ले मिंटो रिफॉर्म में था। तो ये आपका सांप्रदायिक पंचायत था, इसमें महिलाओं की कोई भी बात नहीं की गई थी। यानी आपका दूसरा स्टेटमेंट क्या है? गलत है, केवल एक सही है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पर। नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? नेटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना के बारे में बात करें तो option A Henry Cotton, option B Alfred Webb, option C Mahatma Gandhi, option D M A M Bose. तो यहाँ पर यदि हम बात करें नेटाल कांग्रेस की स्थापना 1895 में, कब? 1895 में किसके द्वारा की गई थी? महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी, क्योंकि वो दक्षिण अफ्रीका में होने वाले भारतीयों के शोषण के विरुद्ध एक संगठन बना रहे थे, तो उसी संगठन के तौर पर नेटाल कांग्रेस की स्थापना मित्रों की गई थी। तो ये क्या था आपका answer? Mahatma Gandhi is the right answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर और देखते हैं 18 क्या कह रहा है।
विभिन्न विद्वानों द्वारा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के वर्णन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? कौन सा युग्म सही नहीं है? पहला, आउट्रम अंग्रेजों को भारत से उखाड़ फेंकने का मुस्लिम षड्यंत्र। ऑप्शन बी, कार्ल मार्क्स अंग्रेजों द्वारा पूर्व में प्रारंभ की सामाजिक प्रगति का विस्तार। नंबर सी, आर होम्स ईसाई धर्म के खिलाफ युद्ध। बेंजामिन डिजराइली राष्ट्रीय उत्थान। विभिन्न विद्वानों द्वारा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के वर्णन में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ पर यदि हम बात करें, पहली बात क्या है, आउटरम ने क्या बोला है, अंग्रेजों को भारत से उखाड़ फेंकने का मुस्लिम षड्यंत्र, ये बात बिल्कुल सही है, यही बोला गया है। कार्ल मार्क्स ने क्या बोला है, अंग्रेजों द्वारा पूर्व में ही प्रारंभ सामाजिक प्रगति का विस्तार रोक दिया था, ये भी बिल्कुल सही बात की गई है। बी सी क्या कह रहा है, आर होम्स कह रहे हैं ईसाई धर्म के खिलाफ युद्ध। तो आर होम्स ने जो ये कहा है वो उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को जो बोला था वो सभ्यता और बर्बरता का संघर्ष बोला था। क्या बोला था? सभ्यता और बर्बरता का संघर्ष, सभ्यता और बर्बरता, यानी इन्होंने अंग्रेजों को सभ्य बनाया था और भारतीयों को बर्बर बताया था। ये संघर्ष की बात इन्होंने क्या है की थी। ठीक है, आर होम्स ने तो ये कहा था। ईसाई धर्म के बारे में खिलाफ धर्मयुद्ध का जो स्टेटमेंट था वो मित्रों रीज का था। किसका था? रीज के द्वारा ये बोला गया था ईसाई धर्म के खिलाफ युद्ध, यानी सी हमारा आंसर गलत है और वही हमारा गलत बताना था, सही होगा। डिजायरीली ने राष्ट्रीय उत्थान बताया था, ये बात बिल्कुल सही है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 90 पर। क्या कह रहा है 19, इसे समझते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कौन से कथन सही हैं। तो देखते हैं कथन। पहला है British committee of the Indian National Congress की स्थापना अठारह सौ नवासी में ब्रिटेन में की गई थी। क्या की गई थी? ब्रिटेन में अठारह सौ नवासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा British committee of the Indian National Congress का गठन किया गया था। ये बिल्कुल सही है। इसका उद्देश्य ब्रिटेन में जनता को भारतीय मुद्दों के बारे में जागरूक करना था। ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि इसमें दादा भाई नेहरू जी का बहुत बड़ा योगदान था। तो यहाँ पर ये दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, यानी ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन सी हमारा सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पर। क्या है 20, उसे समझते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का निम्नलिखित में से किस संगठन के साथ विलय हो गया? Bombay Presidency Association, East India Association, Bharatiya Rashtriya Sangh या भारतीय भार भूमि धारक समाज, तो ये भारत इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ 1886 में कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय संघ का विलय कर दिया गया, यानी ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पर। क्या है 21, उसे समझते हैं। आपको बताना है कि ये जो घटनाएं हैं उनका कालक्रम क्या है। तो सबसे पहली घटना है बंगाल विभाजन लागू हुआ। तो मित्रों बंगाल विभाजन लागू हुआ था अगस्त 1905 में। कब हुआ था? अगस्त 1905। सूरत विभाजन के बारे में बात करें, अक्टूबर सॉरी, बंगाल विभाजन जो हुआ है वो अक्टूबर 1905 में हुआ था। कब हुआ था? अक्टूबर 1905 में। ठीक है। सूरत विभाजन के बारे में बात करें तो सूरत विभाजन के बारे में बात करें तो ये हुआ था 1907 में कांग्रेस का विभाजन। बंगाल विभाजन के विरुद्ध बहिष्कार प्रस्ताव के बारे में बात करें तो बंगाल विभाजन के विरुद्ध बहिष्कार जो है वो आपका पारित हुआ था अगस्त 1905 में। कब हुआ था? अगस्त 1905 में। ओके। दादा भाई नेहरू ने घोषणा की कांग्रेस का लक्ष्य स्वराज है, तो ये घोषणा उन्होंने की थी 1906 में। कौन से? 1906 में। तो इस तरह आपका ये कालक्रम आप निर्धारित कर सकते हैं। तो सबसे पहले की घटना है आपकी अगस्त 1905, दूसरी घटना है आपका पहला नंबर, तीसरी घटना है आपकी दादा भाई नेहरू जी की चौथी घटना, और फिर आपकी घटना आती है दूसरी, यानी 3 1 4 2। तो 3 1 4 2 ऑप्शन नंबर बी हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पर। क्या है 22 पर, इसे समझते हैं। प्रार्थना समाज ने सामाजिक जागरूकता के लिए कौन सा समाचार पत्र शुरू किया? प्रार्थना समाज ने जागरूकता फैलाने के लिए कौन सा किया? पहला ए बंगदूत, बी दिग्दर्शन, सी सुबोध पत्रिका और डी बंग दर्शन। तो प्रार्थना समाज के बारे में अगर हम बात करें तो ये जो समाज बनाया गया था ये भारतीयों द्वारा, यानी भारतीय धर्म, कुल मिला के आप ये समझिए हिंदू धर्म में व्याप्त कुरीतियों को समाप्त करने के लिए और उनमें सुधार करने के लिए बनाया गया था। जैसे अगर आप बात करते हैं तो स्त्री शिक्षा के विकास के बारे में बात की गई थी, स्त्री दशा सुधारने के लिए बात की गई थी, विधवा पुनर्विवाह के बारे में बात की गई थी। तो कई ऐसे रिफॉर्म थे, धार्मिक सुधार के लिए बात किया गया था, जाति प्रथा, छुआछूत इन्हें समाप्त करने की बात की गई थी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन समाचार पत्र के तौर पे जाना गया है, तो दिग्दर्शन के तौर पे अगर हम बात करते हैं तो सुबोध पत्र का इसके बारे में जानी गई थी। ठीक है, प्रार्थना समाज द्वारा सुबोध पत्रिका नामक मुख्य पत्र चलाया गया था। ठीक है, बंगदूत अखबार राजा राममोहन राय द्वारा चलाया गया था, बंगदूत राजा राममोहन राय द्वारा चलाया गया था। ठीक है, दिग्दर्शन के बारे में बात करें तो बाला शास्त्री जाम्बेकर ने मराठी अखबार था ये, दिग्दर्शन कौन सा? मराठी। और बंग दर्शन के बारे में बात करें तो बंकिम चंद चटर्जी के द्वारा चलाया गया अखबार था, बंकिम चंद चटर्जी के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पर। क्या कह रहा है 23, इसे समझते हैं। टीपू सुल्तान की मृत्यु के बाद मैसूर में क्या परिवर्तन हुआ था? पहला, मैसूर का नया राज्य कृष्णा राज तृतीय को सौंप दिया गया था, जिन्होंने सहायक संधि स्वीकार कर ली, बिल्कुल बात सही है। विलियम बेंटिक ने 1831 में कुशासन के आधार पर मैसूर पर अधिकार कर लिया था, ओके। लॉर्ड रिपन ने 1881 में राज्य को उसके शासक को बहाल कर दिया था। तो यहाँ पर बताना है कौन से ऑप्शन सही हैं। तो मित्रों ये जो तीनों बातें की गई हैं ये तीनों बातें बिल्कुल सही हैं, यानी ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन डी हमारा सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पर। इल्बर्ट बिल के बारे में निम्नलिखित कथनों के बारे में बताइए। इल्बर्ट बिल क्या कह रहा है इसको समझिए। इसमें प्रस्तावित किया गया कि भारतीय मजिस्ट्रेट यूरोपीय लोगों पर आपराधिक मामलों में मुकदमा चलाएंगे, ओके। इसने भारतीयों को यूरोपीय लोगों के खिलाफ दीवानी और आपराधिक मामला दायर करने की अनुमति दी, ओके। इसने भारतीय सिविल सेवक अधिकारियों को यूरोपीय लोगों को जेल में सजा देने के लिए अधिकृत किया। यह भारतीय राष्ट्रवादियों के समर्थन में लिटन के नेतृत्व में एक आंदोलन था। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो सबसे सटीक आंसर जो है वो है आपका इल्बर्ट बिल से संबंधित। इसमें प्रस्तावित किया गया कि भारतीय मजिस्ट्रेट यूरोपीय लोगों पर आपराधिक मामलों में मुकदमा चलवा सकते हैं, यानी ऑप्शन ए हमारा क्या है, सही है। और विवाद भी इसीलिए हुआ था कि यूरोप के अपराधी ये समझते थे या यूरोप वासी भारतीयों को कम ज्ञानवान और कम होशियार समझते थे, तो उन्हें अपने द्वारा या अपना मुकदमा भारतीयों द्वारा सुने जाने का एक तरह से अपना अपमान, अपनी जाति का और अपनी सुपीरियरिटी का तौहीन समझा। ठीक है, तो ये इल्बर्ट बिल का मेन विवाद था, बाद में इसे वापस लिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25। क्या है 25, इसे समझते हैं। कुछ विकल्प दिए गए हैं और उनमें बताया गया है कि ये जो संधियां हुई हैं ये सही है या गलत है। तो ज़रा देखते हैं। सबसे पहली पेरिस की संधि, तो पेरिस की संधि हुई थी अमेरिका के साथ, ये बात बिल्कुल सही है, और ये हुई थी सितंबर अट्ठारह सौ सत्रह सौ तिरासी में। कब हुई थी? सत्रह सौ तिरासी में, ये बिल्कुल सही है। दूसरी बात करते हैं गडमंक की संधि। कौन सी संधि? गडमंक की संधि। गंडमंक की संधि जो हुई थी वो अफगानिस्तान और ब्रिटिश के बीच हुई थी। किसके बीच? ब्रिटिश के बीच। और ये संधि जो हुई थी वो भी आपकी कब हुई थी? ये 1879 में हुई थी। ठीक है, संगोली की संधि बारे में अगर हम बात करें तो संगोली की संधि जो हुई थी वो बर्मा नहीं, वो हुई थी नेपाल के बीच। किसके बीच? नेपाल के बीच। ओके, नेक्स्ट आपका आता है यान्दबू की संधि। कौन सी? ठीक है, यादबू की संधि ये आपकी म्यांमार यानी बर्मा के साथ हुई थी। ठीक है, यादबू की संधि संगोली की नेपाल के साथ, ये बर्मा के साथ, और ये हुई थी आपकी 1826 में। तो यानी तीन और चार सुमेलित नहीं है, एक और दो सुमेलित हैं, तो ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पर। क्या कह रहा है 26, इसे समझते हैं। ये कुछ सूची दी गई है और दूसरा विद्रोह दिया गया है, आपको बताना है कौन सा विद्रोह कब हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग अहोम विद्रोह। अहोम विद्रोह जो हुआ था वो आपका गोमधर कुंवर के नेतृत्व में 1828 में हुआ था। कब हुआ था? 1828। और किनके नेतृत्व में? गोमधर कुंवर के नेतृत्व में। गोमधर कुंवर के नेतृत्व में। पॉलीगर्स विद्रोह के बारे में बात करें तो दक्षिण भारत में अंग्रेजों के विद्रोह हुआ था और ये विद्रोह पॉलीगर्स सत्रह सौ पंचानवे से सत्रह सौ निन्यानवे के मध्य हुआ था। सत्रह सौ पंचानवे से सत्रह सौ पंचानवे साउथ इंडिया में अंग्रेज़ों के खिलाफ। ठीक है, मोमेरिस विद्रोह के बारे में यदि हम बात करें तो अहोम राजा और मोमरिस के बीच झगड़े में के रूप में शुरू हुआ और ये हुआ था 1769 में। अहोम राजा, अहोम राजा और मोमारिस, ठीक है, मोमारिस। पाइका विद्रोह के बारे में बात करें तो पाइका विद्रोह आपका हुआ था 1800, ठीक है। तो इस तरह ये आपके विद्रोह हुए थे। अब हमें क्या करना है मित्रों, मैच करना है, मैच मैच खेलना है यहाँ पे। तो मैच मैच खेलने के दौरान देखते हैं कौन सा 1828 में हो रहा। तो ए जो मिल रहा है आपका 1824, यानी ए जो है वो 4 है, ए फोर में। पॉलीगर्स के बारे में बात करें यानी बी हमारा तीन होगा, बी यानी थ्री। मोमरिस के बारे में बात करें तो 1860 1769 यानी आपका जो सी है वो दो है, और यदि हम बात करें डी तो वो आपका एक है। डी क्या है? एक है। चार तीन दो एक, चार तीन दो एक यानी ऑप्शन कौन सा बनना है मित्रों? <coughs> ऑप्शन बनना है बी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27। अब थोड़ा स्पीड बढ़ाएंगे क्योंकि पेपर दो घंटे का ही होता है मित्रों। खिलाफत आंदोलन से प्रत्यक्षता संबंधित नेता कौन नहीं थे? मोहम्मद अली, हजरत मोहानी, मौलाना शौकत अली, मोहम्मद इकबाल। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं खिलाफत आंदोलन आपका 1919-20 में हुआ था और इस आंदोलन के समर्थन में मोहम्मद इकबाल नहीं थे। ठीक है, ये मोहम्मद इकबाल वही हैं जिन्होंने लिखा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28। क्या कह रहा है 28, उसे समझते हैं। निम्नलिखित में से किस संधि ने द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध का मार्ग प्रशस्त किया? बड़गांव की संधि, सूरत की संधि, बेसिन की संधि या पूना की संधि? तो द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था वो 1775 में आपका 1817 में तीसरा हुआ था और बाजीराव द्वितीय बेसिन की संधि 1802 यानी 1802 में द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध यानी बेसिन की संधि से आंग्ल मराठा युद्ध का मार्ग प्रशस्त हुआ। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29। क्या है? निम्नलिखित में से किसने प्राउड रिजर्व की नीति लागू की? Proud reserve, Lord Lytton, Lord Lawrence, Dupleix, Warren Hastings. तो ल-, तो ये नीति लागू की थी लॉर्ड लिटन ने। तो प्रचंड प्राउड रिजर्व के बारे में यदि हम बात करें तो इसका उद्देश्य जो था वैज्ञानिक सीमाएं निर्धारित करना था। क्या था? वैज्ञानिक सीमाएं निर्धारित यानी ज्योग्राफिकल बाउंड्री निर्धारित करना था अंग्रेजी प्रशासन की, इसलिए इसे कहा गया है प्रभाव क्षेत्रों में सुरक्षा के लिए प्राउड रिजर्व। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पर। क्या है 30 पर? कुछ कथन है और उसका कुछ असर्शन है, देखते हैं। असहयोग आंदोलन के दौरान मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, सी राजगोपालाचारी, आसिफ अली जैसे कई वकीलों ने अपनी वकालत छोड़ दी थी। कारण इस आंदोलन की विदेशी मानद और सरकारी उपाधियों का बहिष्कार, बहिष्कार एक महत्वपूर्ण विशेषता थी। ठीक है, तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं और ए जो है आर वो ए की व्याख्या कर रहा है, तो यहाँ नहीं, यहाँ पे ऑप्शन होगा बी हमारा सही उत्तर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 31 पर। क्या कह रहा है 31? निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले भारत के लिए संविधान बनाने के लिए संविधान सभा का विचार रखा था? Option A Congress party, option B Muslim League, option C सर्वदलीय, सम्मेलन और ऑप्शन डी स्वराज पार्टी। तो यहाँ पर यदि हम बात करें संविधान सभा का विचार सबसे पहले मोतीलाल नेहरू के द्वारा स्वराज पार्टी के द्वारा दिया गया था, यानी option D is the right answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 32। बोस ने मार्च 1940 में रामगढ़ में एक समझौता विरोधी सम्मेलन बुलाया जो एक संयुक्त प्रयास था। किसके लिए? फॉरवर्ड ब्लॉक के लिए, किसान सभा के लिए या अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के लिए। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो फॉरवर्ड ब्लॉक और किसान सभा के तौर पर यह समझौता बुलाया गया था, यानी ऑप्शन ए हमारा क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पर। क्या है 33, इसे समझते हैं। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। समाचार पत्र पत्रिकाओं की कौन से सही सुमेलित नहीं हैं? हिंदू पोट्रियोट, गिरीश चंद्र घोष, बंग दर्शन, दयाल सिंह मजीठिया, भारतीय समाजशास्त्री श्यामजी कृष्ण वर्मा, पारिदर्शक बिपिन चंद्रा। तो यहाँ पे यदि हम बात करें कौन से सही सुमेलित नहीं हैं, तो बंग दर्शन जो था वो अभी तुम्हें कुछ देर पहले मिला था, वो बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा था, न कि दयाल सिंह मजीठिया के द्वारा था। किसके द्वारा? बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है मित्रों, समझे? बंकिम चंद्र चटर्जी यानी ऑप्शन बी हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34 पर और उसे समझते हैं। 34, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। गांधी जी ने भारतीयों को छः से छः अप्रैल 1919 को रोलेट एक्ट के विरोध में हिंसा दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया। हिंसा दिवस के रूप में 6 अप्रैल 1919 को रोलेट एक्ट के विरोध में हिंसा दिवस के रूप में मनाने का आह्वान किया, बिल्कुल सही बात है। और इस एक्ट की ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों पर अंकुश लगाया और पुलिस शक्तियों को मजबूत किया। ये दोनों बातें मित्रों क्या हैं, बिल्कुल सही हैं, यानी ऑप्शन ए बी हमारा बिल्कुल सही होगा और ये विचार आर जो है ए की व्याख्या कर रहा है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पर। क्या कह रहा है 35, उसे समझते हैं। निम्नलिखित में कौन सितंबर 1928 में स्थापित हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के संस्थापक सदस्य था? Number A Bhagat Singh, B Jogesh Chandra Chatterjee, Ajay Ghosh, Phanindranath Ghosh. तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के संस्थापक सदस्य के बारे में बात करें तो 1928 में सुभाष सॉरी भगत सिंह ने ही इसको बनाया था। तो Bhagat Singh is the right answer. Jogesh Chandra Chatterjee क्या हैं? जोगेश चंद्र चटर्जी भी इसके सदस्य थे और अजय घोष, फणीन्द्रनाथ घोष इसके नहीं थे। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 क्या है? फॉरवर्ड ब्लॉक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसकी स्थापना सुभाष चंद्र बोस द्वारा कांग्रेस के भीतर नई पार्टी के रूप में की गई थी। ओके, इसका निर्माण के परिणाम स्वरूप सुभाष चंद्र बोस को तीन वर्ष के लिए कांग्रेस में कोई भी पद धारण करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। ये दोनों बातें बिल्कुल मित्रों क्या हैं, सही हैं, यानी ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पर। क्या है थर्टी सेवन, इसे समझते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौन सा वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनावों के संदर्भ में सही है? ए, साइमन कमीशन के आदेशानुसार ब्रिटिश भारत में वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस के में प्रांतीय चुनाव आयोजित किए गए थे। बी, यह चुनाव सीमित वयस्क मताधिकार पर आधारित था। सी, कांग्रेस ने चुनावी घोषणा पत्र के माध्यम से भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस की पूर्ण स्वीकृति पुष्टि की। उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा कथन बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर अठारह उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय चुनाव के संदर्भ में समिति ने वयस्क मताधिकार का आधारित था, यही कथन क्या है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर। क्या है? इंडियन नेशनल लिबरेशन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? राधाकांत देव, एम जी रानाडे, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, शिव नारायण अग्निहोत्री। तो ये की थी सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। निम्नलिखित किसने भारत महिला परिषद की स्थापना की? A Sarla Devi Chaudhurani, B Ramabai Ranade, C Pandit Ramabai Saraswati और डी कार्नेलिया सरबजी। तो भारत महिला परिषद की स्थापना जिसने की है वो हैं रमाबाई रानाडे ने। ठीक है, रमाबाई रानाडे ने उन्नीस सौ चार में इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पर। निम्नलिखित में से किसने मासिक पत्र का वितल विध्वंसक की शुरुआत की? Gopal Baba Walankar, B R Ambedkar, E V Ramaswamy, Bal Shastri Jambhekar या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये हैं गोपाल बाबा वालंगकर ने इसकी शुरुआत की थी। गोपाल कृष्ण के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस। क्या कह रहा है? सर सैयद अहमद खान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह वर्ष अठारह सौ अठहत्तर में इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्य बने और उनकी निष्ठा देखते हुए अंग्रेजों ने उन्हें नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया। पर्दा, बहुविवाह और पीरी तथा मुर्दी प्रथा, मुरादी प्रथा के समर्थन किया। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक, केवल दो, सी एक और दो दोनों, और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्य बने और निष्ठा को देखते हुए नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया, ये बात बिल्कुल सही है। जबकि पर्दा बहुविवाह पीरी मुरादी प्रथा का समर्थन किया, वो हिंद मुस्लिम समाज में आधुनिक शिक्षा के पैरोकार थे और इन्हीं के कारण ओरिएंटल सोसाइटी की स्थापना हुई और यही साइंटिफिक ओरिएंटल सोसाइटी आगे जाके अलीगढ़ आंदोलन में तब्दील हुई और हमें एक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के तौर पे देखते हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सही है वो केवल एक सही है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 पर। क्या है 42 उसे समझते हैं। देवबंद आंदोलन में के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसकी शुरुआत मोहम्मद कासिम ननौतवी और रशीद अहमद गंगोही ने की, बिल्कुल सही है। देवबंद पंथ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गठन का स्वागत किया गया, ये भी बिल्कुल सही है। यानी यहाँ पर दोनों कथन क्या है हमारे, बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43। 1907 में स्थापित Indian society of oriental art द्वारा प्रदान की जाने वाली छात्रवृत्ति सर्वप्रथम किसने प्राप्त की? अविंद्रनाथ टैगोर, नंदलाल बोस, रविंद्रनाथ टैगोर या मुकुंद दास ने? तो ये शुरुआत छात्रवृत्ति प्राप्त की थी इंडियन सोसाइटी ओरिएंटल आर्ट आपकी नंदलाल घोष बोस ने। किसने? नंदलाल बोस ने। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पर। क्या कह रहा है 44, उसे समझते हैं। नीचे दिए गए कथन में एक को अभिकथन और दूसरे को कारण। अभिकथन ए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नरमपंथी यह समझने में विफल रहे कि अंग्रेजों द्वारा विधान परिषद में किए गए सुधारों का उद्देश्य नरमपंथियों को पुरस्कृत करने के बजाय गरमपंथियों को अलग थलग करना था। डी, चरमपंथी इस बात पर अनभिज्ञ थे कि चरमपंथी आधिकारिक दमन के विरुद्ध इनकी रक्षा और प्राथमिक पंक्ति के रूप में कार्य कर सकते हैं। नीचे दिए गए कूट का उत्तर चुनिए। ए आर दोनों सही हैं, आर ए की व्याख्या है। ए आर दोनों सही हैं, आर ए की व्याख्या करता है, ए सही किंतु आर नहीं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा ऑप्शन सही है, तो आर की व्याख्या नहीं हो रही है, वरना ए और आर दोनों सही हैं, यानी ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 45 पर। क्या कह रहा है 45, उसे समझते हैं। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? देखते हैं कौन सा कथन सही नहीं है। सत्येंद्र नाथ सिन्हा 1909 में वायसराय के कार्यकारी परिषद के नियुक्त होने वाले पहले भारतीय थे, ये बात बिल्कुल सही है। 1909 के मॉर्ले मिंटो सुधार, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल और प्रांतीय विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्यों की संख्या वृद्धि हुई, ये भी सही है। 1906 में बारीन्द्र कुमार घोष, भूपेंद्र नाथ दत्त साप्ताहिक युगांतर की शुरुआत की, ये भी सही है। बारदोली सत्याग्रह का कारण यूरोपीय नील बागान मालिकों द्वारा लागू की गई तीन कठिया प्रणाली के विरोध था। तो बारदोली सत्याग्रह में यदि हम बात करें तो ये बात सही नहीं है, क्योंकि बारदोली सत्याग्रह जो था वो किसके लिए किया गया था? वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में उचित वृद्धि के खिलाफ बारडोली किसानों की आज़ादी के संबंध में था। तो ये कथन गलत है और गलत ही ढूंढना था, यानी ऑप्शन डी हमारा क्या होगा? सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स पर। क्या कह रहा है फोर्टी सिक्स, उसे समझते हैं। वर्ष 1905 में लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की शुरुआत किसने की? श्यामजी कृष्ण वर्मा, मदनलाल ढींगरा, मैडम भीकाजी कामा और एनी बेसेंट। तो ये शुरुआत की थी लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। किसने? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पर। क्या है फोर्टी सेवन, इसे समझते हैं। गदर पार्टी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका मुख्यालय वैंकूवर में स्थित था और इसकी अन्य शाखाएं अमेरिका के तटीय और सुदूरवर्ती क्षेत्रों तक विस्तृत थीं। ओके, और इनके सदस्यों के उद्देश्य भारत में विद्रोह की शुरुआत करना और 1914 में दो घटनाओं, कामाघाटा मारू घटना और प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत ने इसे उद्देश्यों के लिए काफ़ी प्रोत्साहित किया। तो ये दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, ठीक है। तो यानी ऑप्शन डी हमारा क्या होगा? सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पर। क्या कह रहा है? निम्नलिखित के संबंध में 1915 की Berlin committee for Indian independence से नहीं था। बर्लिन कमेटी इंडियन इंडिपेंडेंस, तो यहाँ देखते हैं Varendranath Chattopadhyay, B Bhupendra Nath Dutta, C Lala Hardayal, Guru Bakhsh Singh Dhillon. तो यहाँ पर कौन सही नहीं है? ऑप्शन डी सही नहीं है, सही है नहीं है। गुरु बख्श सिंह ढिल्लों ये इसमें शामिल नहीं थे, ठीक है। पांचवी गोरिल्ला रेजिमेंट के प्रशिक्षण की देखभाल का कार्य किया था इन्होंने, इस इंडियन कमेटी इंडिपेंडेंस से संबंधित नहीं है ये। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पर। क्या कह रहा है 49, उसे समझते हैं। वर्ष उन्नीस कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, वर्ष 1813 में चार्टर अधिनियम के अनुसार राजस्व प्रशासन को न्यायपालिका के कार्यों से अलग कर दिया गया। ओके, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्या है?
वर्ष 1813 के चार्टर अधिनियम के अनुसार भारत में व्यापार पर कंपनियों का एकाधिकार समाप्त हो गया, किंतु कंपनी चीन और चाय के साथ बना रहा, ये भी कथन बिल्कुल सही है। सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर अधिनियम बंगाल, मद्रास, बॉम्बे और अन्य सभी क्षेत्रों में गवर्नर जनरल का पूर्ण नियंत्रण दे दिया गया, ये भी बात बिल्कुल सही है। 1861 के भारतीय परिषद अधिनियम द्वारा ब्रिटिश अधीन भारत सरकार व विधायी कार्यों को अलग कर दिया गया। तो 1861 के इस अधिनियम के बारे में बात करें तो 1861 के अंतर्गत ऐसा नहीं किया गया था, यह अठारह सौ तिरपन में ही कर दिया गया था, यानी ऑप्शन डी हमारा गलत है और यही सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50 पर। कारावास में डाले जाने वाले पहले भारतीय पत्रकार कौन थे? तारकनाथ दास, बाल गंगाधर तिलक, अरविंदो घोष और सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो कारावास में सबसे पहले जो पत्रकार डाले गए थे वो थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी को भारत में पहली बार कारावास में डाला गया था एज ए रिपोर्टर। नेक्स्ट चलते हैं, बुर्जहोम पुरातत्व स्थल से नवपाषाण युग के अस्थि निर्मित औजारों की जानकारी मिलती है, तो यह कहाँ पर है? तो बुर्जहोम जो है वो आपका जम्मू कश्मीर में है, ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 52, चारों वेदों में सबसे लघु वेद ऋग्वेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद या सामवेद है। तो सबसे लघु वेद जो है वो आपका सामवेद है, ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53, किस पाषाण युग के लोगों को चित्रकला में सबसे अधिक रुचि थी? पुरा पाषाण, मध्य पाषाण, नव पाषाण या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे अधिक रुचि जिसकी थी चित्रकला में वो थे मध्य पाषाण काल के लोगों की। किसकी थी? मध्य पाषाण काल के लोगों की। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 54, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को निम्नलिखित में से किस पशु के बारे में जानकारी नहीं थी? बिल्ली, गधा, ऊंट और सिंह। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो किस सिंह की जानकारी नहीं थी? तो सिंह की जानकारी नहीं थी। बाकी बिल्ली, ऊंट, गधा इनके चित्र तो हड़प्पा सभ्यता के लोगों के साथ मिले हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पर, क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता के विस्तार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सबसे उत्तरी स्थल मांडा, सबसे दक्षिणी स्थल दैमाबाद, सबसे पश्चिमी स्थल सुरकोटदा और सबसे पूर्वी स्थल आलमगीरपुर। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर यदि हम बात करें सुमेलित नहीं है तो पश्चिमी स्थल सुमेलित नहीं है, वो सुरकोटदा नहीं बल्कि सुरकांडे सुत कागन डोर है।
सुत कांगेडोर। ठीक है, ऑप्शन सी हमारा सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 56। क्या कह रहा है? निम्नलिखित कथनों में से कौन सा स्थल लोथल से नहीं है? यह कोम्बे की खाड़ी से पास स्थित एक पत्तन है। इसका उत्खनन प्रोफेसर एस आर राव ने किया था। ठीक है, यह प्राक-, प्राकृतिक बंदरगाह था, यहाँ कोई नगर दुर्ग नहीं था। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा ऑप्शन सही नहीं है, तो कौन के बारे में लोथल से सही नहीं है। तो प्राकृतिक बंदरगाह था, ये बात बिल्कुल गलत है, वो प्राकृतिक बंदरगाह नहीं, मेन मेड बंदरगाह है। ठीक है, ठीक, तो कौन सा बंदरगाह था? कृत्रिम बंदरगाह था। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 57। पाटलिपुत्र के किले का निर्माण किसने करवाया था? बिंबिसार, उदयन, अजातशत्रु या कालाशोक? तो पाटलिपुत्र का दुर्ग का निर्माण अजातशत्रु ने करवाया था। किसने करवाया था? अजातशत्रु ने। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 58। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा तोलकप्पियम के संबंध में सही नहीं है? यह तमिल साहित्य का सबसे प्राचीन साहित्य है। इसकी रचना इलांगो आदिगल ने की थी। यह तमिल व्याकरण की एक रचना है। यह संगम काल की राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक स्थितियों के बारे में जानकारी प्रदान करता है। तो कौन सा ऑप्शन सही है इसमें बताना है, कौन सा ऑप्शन सही नहीं है। तो किसके बारे में? तोलकप्पियम, यह तमिल साहित्य का सबसे प्राचीन, बिल्कुल सही है। इसकी रचना इलंगो आदिगल ने नहीं, इसकी रचना इलंगो आदिगल ने नहीं की थी, इसकी रचना की थी तोलकप्पियम ने। किसने की थी? तोलकप्पियम ने ही की थी, जिसको हम तोलकप्पियार के तौर पे जानते हैं, यानी बी ऑप्शन ही हमारा सही उत्तर होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 59। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा गुप्तकालीन सिक्कों से संबंधित सही नहीं है? यह चांदी के सिक्कों के रुपयक कहा जाता था, सोने के सिक्कों को दीनार कहा जाता था। गुप्त काल के दौरान जारी किए गए सोने के सिक्के गुणवत्ता बहुत अच्छी थी। गुप्त काल के शासक अनुष्ठान के कार्य के पश्चात विशेष सिक्के जारी करते थे। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा ऑप्शन सही है, तो गुप्त काल के दौरान जारी किए गए सोने के सिक्कों की गुणवत्ता बहुत अच्छी नहीं थी। सबसे अच्छी अगर हम गुणवत्ता के तौर पर याद करते हैं एंशिएंट इंडिया में, तो कुषाणों के टाइम पर प्योर गोल्ड के सिक्के बनाए जाते थे। गुप्त कालों में प्योर गोल्ड के सिक्के नहीं बनाए जाते थे। तो यहाँ पर ऑप्शन सी हमारा गलत होगा, वही सही उत्तर होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पर। गुप्तकालीन प्रशासन में महादंडनायक किसे कहा जाता था? प्रमुख कमांडर, चीफ जस्टिस, पुलिस विभाग के प्रमुख या उद्योत्तर सलाहकार को? तो महादंडनायक कहा जाता था चीफ जस्टिस ऑफ गुप्तकाल। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 61 पर। क्या कह रहा है? निम्नलिखित शासकों में नागानंद नाटक का लेखक कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, हर्षवर्धन, पुष्पभूति। तो नागानंद नाटक के लेखक हर्षवर्धन द्वारा कृत है और हर्षवर्धन में दरबार में एक साहित्यकार भी रहता था जो संस्कृत के विशाल साहित्यकार के तौर पर प्रसिद्ध हैं और उनका नाम है बाण भट्ट। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पर। क्या कह रहा है 62 उसे समझते हैं। उन निम्नलिखित कथनों में से कौन सा अमोघ वर्ष प्रथम के संबंध में सही नहीं है? यह राष्ट्रकूट राजवंश से संबंधित थे, यह शैव मत के अनुयायी थे। उनकी प्रसिद्ध कृति कन्नड़ भाषा में रचित कविराज मार्ग मार्ग है। इन्होंने मालखेड़ नगर में राष्ट्रकूट राजधानी का निर्माण करवाया था। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये शैव नहीं वैष्णव संप्रदाय से रिलेटेड थे। किससे? वैष्णव। तो विकल्प भी हमारा सही नहीं है। ठीक है, सॉरी, ये वैष्णव भी नहीं, ये जैन संप्रदाय से रिलेटेड थे, यानी जैन धर्म के अनुयायी थे। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 63। क्या कह रहा है क्वेश्चन? तंजौर में बृहदीश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया? विजयालय, राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम, राजेंद्र द्वितीय। तो तंजौर का विजराज जो बृहदेश्वर मंदिर है वो राजराज प्रथम ने करवाया था। नेक्स्ट 64, ऋग्वैदिक आर्य विकास, ऋग्वैदिक आर्य किसके द्वारा शासित थे? ऋग्वैदिक आर्य जनजातीय गणतंत्र था, लोकतांत्रिक स्वरूप था, राजशाही था, वृद्ध जनों का शासन था। तो ऋग्वैदिक जो थे वो शासन जो था वो था आपका वृद्ध जनों का शासन। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 65 पर, और क्या कह रहा है 65 उसे समझते हैं। निम्नलिखित कथनों पर लोह युग के रूप में चित्रित मृदभांड पीजीडब्ल्यू संस्कृति के संबंध में सही नहीं है। यहाँ पर माइंड करना है, सही नहीं है। पहला, इस काल के लोग मिट्टी के बने कटोरे और चित्रित भूरी मिट्टी के बर्तनों का उपयोग करते थे, बिल्कुल बात सही है। चित्रित भूरे मृदभांड स्थल पूर्वी यूपी बिहार के निकटवर्ती इलाकों में मिले हैं। इस युग के लोग लोहे और हथियारों का इस्तेमाल करते थे, ये बात बिल्कुल सही है। ठीक है, लोह युग की बात यहीं पर जैसे कर दी गई है। इस काल में कई विजातीय समूह के राज्यों का उल्लेख मिलता है, ये भी बात बिल्कुल सही है। लेकिन अगर इसके क्षेत्र के बारे में बात करें तो चित्रित संस्कृति का क्षेत्र हमारा यूपी बिहार नहीं बल्कि पंजाब हरियाणा क्षेत्र है। कौन सा है? पंजाब हरियाणा और राजस्थान। ठीक है, तो यही ऑप्शन हमारा क्या होगा, गलत होगा और यही आंसर होगा। नेक्स्ट चलते हैं, सूची एक और सूची दो को मिलाना है तो देखते हैं उपनिषद हैं और व्याख्या है। ऐतरेय, छंदोग्य, कंठ और मुंडक। यहाँ पे बताना है कौन से उपनिषद में क्या मिला है। तो ऐतरेय उपनिषद के बारे में बात करें तो आत्मा और चेतना की उत्पत्ति ऐतरेय ब्राह्मण में ही बताई गई है। छंदोग्य के बारे में बात करें तो मंत्रों, लय एवं जाप के बारे में बताया गया है। कठ के बारे में बात करें तो कथ, कठ या कथा उपनिषद, नचकेता और यम मुंडोक उपनिषद सत्यमेव ये कथा या कठ है तो ये सही होगा। कंठ, कठोपनिषद यानी कठोपनिषद के तौर पे इसे जाना जाता है, तो ये बिल्कुल सही है, सारे सही सुमेलित हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं कौन सा ऑप्शन, एक दो तीन चार, यानी ए ऑप्शन ही हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 67 पर। निम्नलिखित में से किस मौर्य सम्राट को अमित्रघात कहा जाता है? अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, बृहद्रथ। तो किसको कहा जाता है इसको बताना है हम लोगों को। अमित्रघात जो थे वो कौन से थे इसको बताना है। तो अमित्रघात जो थे वो आपके बिंदुसार को कहा जाता था। किसको कहा जाता था? बिंदुसार को कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 68, मौर्य प्रशासन के तहत भूमि कर एकत्रित करने वाले अधिकारियों के एक वर्ग को क्या कहा जाता था? एग्रोनोमोई, भर्तियाकस, क्षेत्र का, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये जो कहा जाता था वो एग्रोनोमोई कहा जाता था। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 69, बेसनगर स्तंभ शिलालेख में निम्नलिखित में से किसने स्वयं को भागवत के रूप में वर्णित किया है? भागभद्र, डेमेट्रियस, अग्निमित्र या हेलियोडोरस। तो बेसनगर के बारे में जो बात की जाती है वो भागभद्र से संबंधित है। किससे? भागभद्र से संबंधित है। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑफ सॉरी हेलियोडोरस होना चाहिए इसका। किससे संबंधित हैं? ये जो हैं वो हेलियोडोरस से संबंधित हैं, बेसनगर स्तंभ। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 70 पर और देखते हैं 70 क्या कह रहा है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा इंडो ग्रीक शासक मेनेंडर से संबंध में सही है? इनकी राजधानी साकल में थी। बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हो मिलिंद और नागसेन के बीच एक दार्शनिक वाद विवाद है, उप में से कौन सा सही है? यह राजधानी साकल में थी। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये मिलिंद पन्हो के बारे में जो बात की गई है बिल्कुल सही है और पहला भी स्टेटमेंट सही है, यानी ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 71, क्या कह रहा है 71? कुषाण वंश के निम्नलिखित शासकों में से किसने अपने सिक्कों पर स्वयं को महेश्वर घोषित किया था? ऑप्शन ए कुजुल किटफिसस, कनिष्क बिम किटफिसस या वासुदेव द्वितीय। तो ये किया था बिम किटफिसस कटफिसस ने अपने आप को महादेव, महास्य और महेश्वर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 72, गौतमी पुत्र सतकर्णी से संबंध में नासिक अभिलेख निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखा गया था? प्राकृत, यूनानी, अरमाइक या संस्कृत। तो ये लिखा गया था आपका प्राकृत भाषा में। किस भाषा में मित्रों? प्राकृत भाषा में। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 73 पर। क्या है 73, इसे समझते हैं। सूची एक और सूची दो को मिलाना है। संगम युग और भूमि विभाजन के बारे में बात की गई है। तो सबसे पहले बात करते हैं कुरुंजी। कुरुंजी जो होती थी वो पहाड़ी भूमि होती थी। कैसी होती थी? पहाड़ी भूमि, यानी पहाड़ी रास्ते।
ठीक है मित्रों, इसका जो देवता था वो मुरुगन होते थे। कौन होते थे इनके देवता? मुरुगन इनके देवता होते थे, कुरुंजी। पालई के बारे में बात करें तो ये रेगिस्तान वाली भूमि होती थी। कौन सी मित्रों? रेगिस्तान वाली भूमि होती थी। और अगर इनके देवता के बारे में बात करें तो इनके देवता मियोन यानी विष्णु होते थे। कौन होते थे? विष्णु होते थे। मुल्लाई के बारे में बात करें तो इन्हें देहाती, क्या देहाती भूमि या आपके सॉरी इनके देवता कुरवई हैं। कौन है इनके? कुरवई, कोरवई, ठीक है, कोरवई हैं। और मुल्लाई में देहाती हैं और इनके देवता विष्णु हैं। कौन है? विष्णु मियोन। और नेथल के बारे में यदि हम बात करें तो ये तटीय भूमि होती थी। कैसी भूमि? तटीय भूमि। और इसके देवता वरुणन होते थे। कौन होते थे? वरुणन। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कुरुंजी यानी आपका ऑप्शन दो सही होगा। पाले के बारे में बात करें तो रेगिस्तान यानी ऑप्शन एक सही होगा। मुल्लाई के बारे में बात करें तो देहाती यानी चरागाह एक तरह से हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चरागाह हो जाएगा। मुर्दम, मुर्दम या मुल्लाई। नेतल के बारे में बात करें तो तटीय हो जाएगा। ये चौथा है और ये आपका तीसरा है। दो एक चार तीन, दो एक तीन चार, यानी ऑप्शन बी हमारा क्या होगा? सही उत्तर होगा। ठीक है मित्रों, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर पर। क्या कह रहा है सेवेंटी फोर? पांड्य साम्राज्य का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो पांड्य साम्राज्य का प्रतीक चिन्ह मछली था। क्या था? मछली था। चोल साम्राज्य के बारे में बात करें तो चोल साम्राज्य का बाघ था। क्या था मित्रों? यहीं पर देख लें, चोल का बाघ था। और यहीं पर चेर के बारे में यदि हम बात करें तो चेर का धनुष था। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 75। मौर्योत्तर काल में श्रेणी या श्रेणी थे सैनिक, जमींदार, व्यापारियों का समूह या किराएदार। तो श्रेणी जो थी वो व्यापारियों का समूह होती थी। नेक्स्ट चलते हैं question number 76। John Malcolm, James Mill, Francis Drake और बी ए स्मिथ समुद्रगुप्त में को भारत का नेपोलियन कहा था। तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन जिसने कहा था उसका नाम है बी ए स्मिथ ने। किसने कहा था? बी ए स्मिथ ने कहा था। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 77। क्या है? निम्नलिखित में से कौन पुस्तक बारह मीर द्वारा लिखी गई? प्रकाश, प्राकृत, पंच सिद्धांत का, शिल्पा शास्त्र या मंत्रे मंत्र शास्त्र। तो यहाँ पर जो पुस्तक है वो है आपका पंच सिद्धांत का। कौन सी है मित्रों? पंच सिद्धांत का। ऑप्शन चलते हैं क्वेश्चन नंबर 78 पर। क्या कह रहा है 78, उसे समझते हैं। अजंता गुफाओं के शैलकृत बौद्ध विहार और चैत्य किस वाकाटक राजा के संरक्षण में बनाए गए थे? बिंद शक्ति, प्रवरसेन, हरिसेन, रुद्रसेन प्रथम। तो ये बनाए गए थे मित्रों किसके साम्राज्य में?
ये आपके बनाए गए थे हरिसेन के द्वारा। किसके द्वारा? अजंता गुफाएं, बौद्ध विहार, चैत्य किस राजा के संरक्षण में बनाए गए थे? तो ये बनाए गए थे आपके हरिसेन के संरक्षण में। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 79। क्या कह रहा है 79? गुप्त साम्राज्य में निम्नलिखित प्रशासनिक प्रभावों पर विचार कीजिए और उन्हें छोटी इकाई से सबसे बड़ी इकाई तक व्यवस्थित कीजिए। तो छोटी इस इकाई से सबसे बड़ी इकाई तक व्यवस्थित करना है, तो अगर हम यहाँ पे बात करें, सबसे पहले भुक्ति के बारे में बात कर लें। किसके बारे में? भुक्ति, जो कि प्रोविनेंस या राज्य होता था। राज्य से छोटा डिस्ट्रिक्ट, जिसे आप विषय कहते थे। क्या कहते थे? डिस्ट्रिक्ट, जो आपका जिला होता था। क्या होता था? जिला होता था, ठीक है। उसके बाद विथिक, विथि होता था, जिसे आप तहसील के तौर पर या सब डिस्ट्रिक्ट के तौर पर जानते हैं, सब डिस्ट्रिक्ट के तौर पर। और सबसे छोटा विथि के छोटा है ग्राम, यानी भुक्ति, विषय, विथि और ग्राम। यानी पहले भुक्ति आएगा, फिर उसके बाद विषय तीसरा नंबर, पहला, तीसरा और फिर चौथा और फिर दूसरा। एक तीन चार दो, एक तीन, एक तीन चार दो, उल्टा चल के देखो तो दो चार तीन एक, यानी ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा, दो तीन चार एक। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 80। निम्नलिखित में से कौन बीजगणित के जनक और भारत के सबसे पहले खगोल शास्त्री के तौर पे जाने जाते हैं? तो बीजगणित के जनक के तौर पे जाना जाता है जिस व्यक्ति को, उस व्यक्ति का नाम है आर्यभट्ट प्रथम, ठीक है। सूर्य सिद्धांतम नामक पुस्तक दी थी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 81। निम्नलिखित में से कौन 16 महाजनपदों में नहीं था? तो गांधार कंबोज पांचाल था, जबकि कौशाम्बी 16 महाजनपदों में नहीं था। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 82 और देखते हैं 82 क्या कह रहा है। महाजनपद के अधिकारी और व्यवहारिक, सर्वार्थक, गणक और भागदूत। तो यहाँ पर यदि हम बात करें महाजनपद के कौन से अधिकारी क्या थे, तो <clears throat> व्यवहारिक जो थे वो न्याय का काम करते थे, ठीक है। सर्वार्थक के बारे में बात करें तो सामान्य मामले देखते थे। गणक के बारे में बात करें तो मुख्य लेखाकार थे। भागदूत के बारे में बात करें तो भाग का संग्रह करते थे। तो यहाँ पर जो ऑप्शन था वो आपका बिल्कुल सही बैठ रहा है, वो बी ऑप्शन बैठ रहा है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 83 पर। क्या कह रहा है 83? तेलुगु कृति अमाक्त अमुक्ता माल्यदा के लेखक कौन थे? अमुक्त माल्यदा के लेखक थे आपके कृष्णदेवराय। तेलुगु भाषा में लिखित है ये, ठीक है। तेलुगु भाषा का महाकाव्य के तौर पे इसे जाना जाता है। किस भाषा का? तेलुगु भाषा का, ठीक है मित्रों। नेक्स्ट है आपका तांडव नृत्य मुद्रा नटराज की मूर्ति निम्नलिखित में से किस साम्राज्य से संबंधित है? तो पांड्य चेरा चोलपाल, तो ये मूर्ति संबंधित है किससे?
चोल से। किससे संबंधित है? चोल से। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 85 पर। निम्नलिखित में से कौन बाणभट्ट द्वारा लिखित लिखा गया है? हर्षचरित, पार्वती परिणय, मयूर शतक, वाक्य पदीय या इनमें से सही उत्तर बताइए। तो यहाँ पर यदि हम सही उत्तर के पास चलेंगे तो यहाँ पर सही उत्तर होगा बाणभट्ट द्वारा हर्षचरित और पर्वत परिणय, यानी ऑप्शन डी हमारा क्या होगा? सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 86 पर। कुतुबुद्दीन ऐबक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? अजमेर में कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण का श्रेय बिल्कुल सही है। उन्होंने कुतुब मीनार का निर्माण प्रारंभ कराया, ये भी सही है। उन्हें लाख बख्श के नाम से जाना जाता है, ये भी सही है। हसन निजामी और फ़खरुद्दीन उसके शासनकाल के आश्रय प्राप्त लेखक थे, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि उनके समय अगर बात करते हैं लेखक के बारे में, अजमेर में कुबतुल इस्लाम मस्जिद, ओ सॉरी, कुबतुल इस्लाम मस्जिद अजमेर में नहीं, ये आपकी दिल्ली में है। कहाँ पर है? दिल्ली में। तो दिल्ली वाली बात सही है और डी ऑप्शन क्या होगा हमारा, ये भी सही होगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए गलत है, यानी ऑप्शन ए हमारा क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 87 पर। क्या एकता प्रणाली के संदर्भ में कृषि पर कर लगाने की प्रथा थी? ये बात बिल्कुल सही है। वंशानुगत प्रावधान थे, ये बात सही नहीं है। इसके अंतर्गत एक अधिकारी एक वेतन के बदले क्षेत्र बिल्कुल सही है। इसमें सल्तनत काल के दूरस्थ हिस्सों में केंद्र जोड़ दिया, ये सही है, यानी ऑप्शन बी हमारा गलत है, वही सही होगा। सैयद वंश के संस्थापक कौन थे? तो सैयद वंश के संस्थापक खिज्र खान थे। कौन थे मित्रों? खिज्र खान थे। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पर। क्या है 89? बाबर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या है विचार करना? यह नक्शबंदी सूफी ख्वाजा अब्दुल्लाह अहरार के अनुयायी थे। चंदेरी के युद्ध में 1527 ईस्वी में बाबर और मालवा के राजपूत शासक मेदिनी राय के बीच लड़ा गया। तो यहाँ पर बाबर से संबंध में जो ये बातें की गई हैं, ये दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 90। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? हुमायूं ने लाहौर में जमाली मस्जिद, ईसा खान मस्जिद का निर्माण करवाया। ये बात क्या है? निहायत ही गलत है। शेरशाह सूरी रोहतास किला बनवाया जो पाकिस्तान के यूनेस्को को धरोहर, सही है। मौजा प्रशासन का निम्नतम स्तर था, सही है। मकबरा 1570 में बनाया गया, तिरानवे में यूनेस्को द्वारा, ये भी सही है। तो कौन सा गलत है? ए गलत है और यही हमारा आंसर होगा, क्योंकि हुमायूं ने दिल्ली में एक नया शहर बसाया था जिसका नाम उसने दीन पनाह रखा और जमाली मस्जिद उसने दिल्ली में बनवाई थी। कहाँ पर? दिल्ली में, नॉट लाहौर में। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 91 क्या है? अकबर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। थॉमस रो उनके दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज था, ये बात क्या है? बिल्कुल गलत है। उनका अंतिम अभियान 1601 में गोलकुंडा के विरुद्ध था। तो अकबर का अंतिम अभियान 1601 में तो था, लेकिन वो गोलकुंडा नहीं, असीरगढ़। कहाँ पर था? असीरगढ़, यानी कुल मिला के ये खान देश के में था। कहाँ पर था? खान देश में। तो दूसरा भी स्टेटमेंट क्या हो गया? गलत हो गया। तो फिर कौन सा सही है? ऑप्शन डी सही है, ना ए सही ना बी सही। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 92। क्या है? सूची एक और सूची दो सुमेलित करना है। सूची एक वकिया नबीस, दरोगा डाक, मुकद्दम और मुत्तसदी। तो ये जो दिए गए हैं मित्रों, ये आपके मुगल काल के अधिकारियों के नाम दिए गए हैं। अब आपको बताना है किनका क्या काम था। तो बकिया निवस के बारे में बात करें तो समाचार विवरण करने वाला, यानी समाचार की जानकारी देने वाला, समाचार विवरण देने वाला। दरोगाई डाक के बारे में बात करें तो संचार माध्यम है, ये क्या है? संचार का माध्यम। मुकद्दम के बारे में बात करें तो ये ग्राम का मुखिया होता था। क्या होता था? ग्राम का मुखिया होता था। मुतस्सदी के बारे में बात करें तो बंदरगाह का क्या होता था? ये बंदरगाह का गवर्नर होता था। तो यहाँ पर बताना है कौन सा सही होगा। ग्राम का मुखिया सही बात है, मुकद्दम बता दिया अभी आपने ऊपर, ठीक है। संचार का माध्यम आपने बता दिया, दरोगाए डाक बिल्कुल सही है। बंदरगाह का गवर्नर मुतस्सदी बता दिया, मुतस्सदी बता दिया। संचार का विवरण करने वाला वकिया निवस बता दिया। तो यानी अगर हम इसको मिलाएं तो क्या मिलेगा? समाचार पत्र, यानी ए का चौथा, ओके। बी का जाएं तो हम बी का है आपका संचार का माध्यम, बी का दूसरा चार दो चार एक चार दो, यानी बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। कौन सा आंसर है? बी इज द हमारा राइट आंसर, ठीक है सर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 93 पर। क्या कह रहा है 93? निम्नलिखित के बारे में अकबर के शासन के भू राजस्व व्यवस्था के बारे में सही नहीं है। तो बताइए कौन सी बातें सही नहीं है। अकबर ने दहशाला भूमि राजस्व प्रणाली की शुरुआत की, ये बात बिल्कुल सही है। चाचर भूमि का प्रत्येक वर्ष खेती की जाती थी। चाचर भूमि, तो चाचर भूमि में प्रत्येक वर्ष खेती नहीं की जाती थी, ये तीन से चार वर्ष में की जाती थी खेती। तो यही स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उदार दृष्टि अपनाई थी, गलबक्सी गाला बक्सी, ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा गलत, यही सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 94, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? गोविंद देव मंदिर, बीबी का मकबरा, एतमादौला का मकबरा, पंचमहल। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा ऑप्शन सही नहीं है, तो गोविंद देव जो हैं वो नासिक में नहीं, क्या है?
ठीक है, ये गोविंद देव मंदिर नासिक में नहीं बल्कि राजस्थान के आमेर में पड़ता है। बाकी ये तीनों क्या हैं, बिल्कुल सही हैं, यानी ऑप्शन कौन सा गलत होगा, ए हमारा सही उत्तर होगा, यही गलत पूछा गया था। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 95, निम्नलिखित में से किसने बाबरनामा का फारसी अनुवाद किया? ऑप्शन है आपके फैजी, अबुल फजल, अब्दुल रहीम खान खाना, मिर्जा अजीज। तो बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किसने किया था? अब्दुल रहीम खाने खाना ने, ठीक है। और बाबर ने लिखी थी तुर्की में। बाबरनामा किसमें लिखी थी बाबर ने? तुर्की भाषा में लिखी थी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 96 पर। क्या कह रहा है 96? निम्नलिखित में से 96 समझिए, निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए। क्या है? डोमिंगो पेस एक पुर्तगाली यात्री था, व्यापारी था, जो राजा कृष्णदेव राय के समय आया था, बिल्कुल सही है। फ्रैंकिसो वर्नियर मुगल शहरों को केपटाउन के रूप में वर्णित किया, ये भी बात बिल्कुल सही है। कौन सा कथन सही है? दोनों कथन सही है, यानी ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 97 पर। क्या है 97? सूफीवाद में सुहर का अर्थ है भय का प्रतीक, गरीबी, मोक्ष प्राप्ति के लिए समर्पण, सहिष्णुता का पालन करना। तो सूफीवाद का जो अर्थ होता है वो होता है सहिष्णुता का पालन करना, यानी ऑप्शन डी हमारा क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 98, मराठा स्थानीय और प्रांतीय प्रशासन के संदर्भ में आरोही में कौन सा निम्नलिखित में सही क्रम है? मौजा, परगना, तरफवा, तरफण, प्रांत और प्रांत, तरफ मौजा प्रांत और परगना, परगना प्रांत तरफ और मौजा, प्रांत तरफ और परगना मौजा। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सी बात बिल्कुल सही है, मौजा, परगना, तरफ, प्रांत और प्रांत, यानी ऑप्शन ए हमारा क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 99 पर। मोदी लिपि का उपयोग निम्नलिखित दस्तावेजों में किया गया था, वायडार, मराठा, जमोरिन, होयसल। तो मोदी लिपि का प्रयोग किया गया था किसमें, मराठा में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 100, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान दर्शन सुमेलित नहीं है? शंकराचार्य अद्वैतवाद बताया था, रामानुज ने विशिष्ट अद्वैतवाद, निम्बार्क ने द्वैताद्वैतवाद, वल्लभाचार्य ने द्वैत। तो यहाँ पर यदि हम बात करते हैं वल्लभाचार्य के बारे में, तो वल्लभाचार्य ने द्वैत नहीं बल्कि शुद्ध द्वैतवाद, क्या शुद्धाद्वैतवाद बताया था। ऑप्शन डी हमारा सुमेलित नहीं है, वही सही उत्तर होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 101 पर। क्या कह रहा है 101? प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध अंग्रेजों की हार के साथ समाप्त हो गया था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सर आयरकूट के नेतृत्व में हुआ था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध लॉर्ड मिंटो के नेतृत्व में हुआ था। चतुर्थिया मैसूर युद्ध वेलेस्ली के नेतृत्व में श्रीरंगमपट्टनम टीपू सुल्तान पराजित हुआ।
तो यहाँ पर यदि हम बात करें तृतीय आंग्ल युद्ध मिंटो नहीं बल्कि लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय हुआ था, यानी सी हमारा क्या है, गलत है और वही सही उत्तर होगा। नेक्स्ट चलते हैं 101, क्या कह रहा है 101 में, उसे समझते हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पिंडारी युद्ध, आरकोट का युद्ध, प्लासी का युद्ध, प्रथम कर्नाटक युद्ध। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। तो पिंडारी युद्ध जो हुआ था मित्रों वो हुआ था अठारह सौ सत्रह अठारह में, ठीक है, अठारह सौ सत्रह अठारह में। अरकोट, आरकोट का युद्ध के बारे में यदि हम बात करें तो अरकाट का युद्ध सत्रह सौ इक्यावन में हुआ था। कब हुआ था? सत्रह सौ इक्यावन में, ठीक है। प्लासी का युद्ध के बारे में बात करें सत्रह सौ सत्तावन में। प्रथम कर्नाटक युद्ध के बारे में बात करें तो सत्रह सौ चालीस से अड़तालीस तक चला था। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो चौथा नंबर सबसे पहले आया, उसके बाद तीसरा नंबर आया, उसके बाद दूसरा नंबर, सॉरी दूसरा नंबर आया, फिर तीसरा नंबर आया और फिर पहला। चार दो एक तीन एक, चार दो तीन एक, यानी ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 103। क्या कह रहा है 103? सिख आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? गुरु नानक ने चक रामदास की आधारशिला रखी जिसे अमृतसर कहा जाता है। गुरु अंगद ने लंगर सामुदायिक रसोई का अवधारणा पेश की। गुरु अर्जुन देव ने पंजाबी भाषा में गुरुमुखी लिपि को मानकीकृत और लोकप्रिय बनाया। गुरु हरगोविंद ने सच्चा पातशाह की उपाधि की। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा ऑप्शन सही है तो डी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 104 पर। शिवाजी के शासनकाल में सर ए नौबत कौन होता था? तो शिवाजी के शासनकाल में सर ए नौबत एक सैन्य कमांडर होता था। ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट 105, बंगाल के निम्नलिखित नवाबों में से किसने मुगल सम्राट को कर देना बंद कर दिया था? मुर्शिद, अलीवर्दी खान, सिराजुद्दौला, सरफराज खान। तो ये बंद कर दिया था अलीवर्दी खान ने। किसने? अलीवर्दी खान ने बंद कर दिया था। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 106 पर। क्या है? निम्नलिखित में से कौन उत्तराधिकारी राज्य नहीं है जो उत्तर मुगलकालीन उत्तरकालीन मुगल शासकों के दौरान अस्तित्व में आया? हैदराबाद, अवध, मैसूर और बंगाल। तो हैदराबाद, अवध, मैसूर और बंगाल जो हैं इसमें यदि हम बात करें तो कौन उत्तर मुगलकालीन नहीं है? तो ऑप्शन जो है वो सी हमारा बिल्कुल सही होगा। ठीक है, उत्तर मुगलकालीन राज्य नहीं है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 107, अहमदनगर सल्तनत की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? अहमदनगर सल्तनत काल की स्थापना हुई थी मलिक अहमद शाह बहारी के काल में। ठीक है, किसके द्वारा की गई थी? मलिक अहमद शाह बहारी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 108, निम्नलिखित में से किसने नागलपुरम की संस्थापक कौन था? कृष्णदेवराय, हरिहर द्वितीय, देवराय या देवराय द्वितीय? तो इसके थे कृष्णदेवराय, ऑप्शन ए हमारा सही है। गोलकुंडा के सल्तनत पर निम्नलिखित में से किस राजवंश का शासन था? आदिल शाही राजवंश, कुतुब शाही राजवंश, निजाम शाही राजवंश। तो गोलकुंडा पर था कुतुब शाही राजवंश का। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन जी वन जीरो, एक सौ दस, बहमनी साम्राज्य। बहमनी साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथन में कौन सा कथन सही है? अलाउद्दीन बहमन बहमन शाह ने प्रशासन के सामंतवादी प्रारूप अपनाया। दौलताबाद के निकट फिरोज शाह बहमनी द्वारा एक वेधशाला बनवाई गई थी। कौन सा कथन सही है? एक और दो दोनों। तो यहाँ पर यदि हम बात करें ये दोनों कथन बिल्कुल सही हैं, ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 111, निम्नलिखित में से कौन सा देश हॉकी विश्व कप 2023 का प्रथम उपविजेता रहा? तो हॉकी विश्व कप का प्रथम उपविजेता के बारे में अगर हम बात करें, जर्मनी, बेल्जियम, दक्षिण कोरिया और पाकिस्तान, तो उपविजेता रहा है जर्मनी ने बेल्जियम को हराकर भारत में उड़ीसा में आयोजित हॉकी विश्व कप 2023 जीता। ये आपका विनर है और ये आपका सेकंड रनअप है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 112, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत का पहला ऑनलाइन गेमिंग उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया गया? गुवाहाटी, दिसपुर, कोहिमा। तो ये किया गया था शिलोंग में। कहाँ पर? शिलोंग में किया गया है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 113, भारत के 78 में ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? एम प्रणव, आदित्य मित्तल, कौस्तव चटर्जी, प्रणव आनंद। तो ये बन गए हैं आपके कौस्तव चटर्जी। कौन बन गया है? कौस्तव चटर्जी, 78 में ग्रैंड स्लैम, कोलकाता के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 14, 114, निम्नलिखित पदक विजेता पर विचार कीजिए। मुलायम सिंह यादव, श्रीनिवास वर्धन, जाकिर हुसैन। उपरोक्त में से पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। तो यदि हम पद्म विभूषण के बारे में बात करें तो इन तीनों को ही पद्म विभूषण दिया गया है, यानी ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 115, निम्नलिखित में से किस स्थान पर विश्व का पहला ताड़ पत्ता पांडुलिपि संग्रहालय स्थापित किया गया? केरल, तमिलनाडु, बिहार और उत्तर प्रदेश। तो ये अगर हम बात करते हैं तो ये ता, ताड़ पत्ता पांडुलिपि संग्रहालय आपका केरल में स्थापित किया गया। हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर टेंट सिटी का उद्घाटन किया? प्रयागराज, बनारस, उज्जैन और हरिद्वार। तो टेंट सिटी का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बनारस में किया। कहाँ पे किया मित्रों? वाराणसी में किया।
ठीक है, दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज एमवी गंगा विलास को हरी झंडी दिखाई और टेंट सिटी का उद्घाटन किया था। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस राज्य का पहला पूर्ण डिजिटल बैंकिंग राज्य घोषित किया गया है? गोवा, केरल, सिक्किम, तमिलनाडु। तो पूर्ण डिजिटल बैंकिंग कृत राज्य जो है आपका वो केरल को कहा गया है। किसे कहा गया है? केरल को। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। निम्नलिखित में से किस स्थान पर सत्रहवें प्रवासी दिवस का आयोजन किया गया? तो सत्रहवां प्रवासी दिवस इंदौर, भोपाल, उज्जैन, जबलपुर। तो कहाँ पर आयोजित किया गया? इंदौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से किस नदी के नीचे भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो संचालन प्रारंभ हुई? हुगली, गंगा, नर्मदा, अड्यार। तो पहली नदी जो प्रारंभ हुई वो है आपकी हुगली। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 120, सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण सियोम ब्रिज का निर्माण किया उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश। तो सियोम ब्रिज जो आपका बना है वो मित्रों बनाया गया था कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर मित्रों? अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 121, तमु लोसर द्वारा मनाया जाने वाला एक प्रमुख त्यौहार नेपाल, मणिपुर, नागा और मीजो। तमु लोसर जो मनाया जाता है वो नेपालियों के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं 122, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बना? A Kottayam, B Madurai, C Imphal, D Kollam. तो पहला पूर्ण संवैधानिकृत राज्य जो बना है वो आपका बना है कोल्लम जिला। कहाँ पर? कोल्लम जिला देश का पहला है और ये केरल में है। नेक्स्ट चलते हैं 123, विश्व का सबसे बड़ा पूर्ण क्षमता वाला हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन कटक में, भुवनेश्वर में, राउरकेला और चेन्नई में। तो ये हुआ है कहाँ पर आपका? राउरकेला में। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 124, क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से किस शहर को आंध्र प्रदेश की नवीन राजधानी घोषित की गई है? तो नवीन राजधानी आंध्र प्रदेश की जो घोषित की गई है वो की गई है मित्रों कौन सी? हैदराबाद, विशाखापट्टनम, अमरावती और कुरनूल। तो ये जो राजधानी बनी है वो है आपकी विशाखापट्टनम। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 125, निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में स्वीकार किया? क्रोएशिया, स्लोवेनिया, सर्बिया और कोसोवो। तो ये जो बनाई गई है ये है आपकी क्रोएशिया। कौन सी है? क्रोएशिया। हाल ही में मिसाइल पृथ्वी सेकेंड खबरों में थी। यह है सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल, हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइल, सतह से हवा में मार करने वाली missile, anti tank guided missile. तो ये जो है आपकी मिसाइल पृथ्वी टू सतह से सतह पर मार करने वाली यानी सरफेस टू सरफेस। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27, वर्ष 2023 के गणतंत्र दिवस की सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार निम्नलिखित में से किस राज्य को प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया है उत्तराखंड को। किसको प्रदान किया गया है? उत्तराखंड को।
राष्ट्रीय रंगशाला शिविर के तौर पर बनाई गई थी। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28। निम्नलिखित में कौन नाटू निम्नलिखित में से कौन नाटू नाटू गीतकार है जिसे गोल्डन ग्लोब सम्मानित किया गया? नाटू नाटू गीत का गीतकार है एम एम कीरावनी, चंद्र बोस, राहुल सिप्लिगंज या एस राजामौली। तो ये हैं आपके चंद्र बोस। कौन है मित्रों? चंद्र बोस। अस्सीवें गोल्डन पुरस्कार इन्हें प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 129। निम्न एक दिवसीय क्रिकेट के इतिहास में निम्नलिखित में से कौन दोहरा शतक बनाने वाला सबसे कम उम्र का क्रिकेटर है? तो सबसे कम उम्र के क्रिकेटर जिन्होंने दोहरा शतक बनाया है वो हैं ईशान किशन। बांग्लादेश के खिलाफ 2010 में दोहरा शतक बनाया तो उनकी उम्र थी 24 वर्ष एक सौ चौवन दिन। ठीक है, भारत के शुभमन गिल वर्तमान में एकमात्र क्रिकेटर हैं जो 200 रन बनाने वाले सबसे उम्र के कम के खिलाड़ी हैं। जनवरी 2023 में 23 वर्ष 132 दिन। तो किसने बनाया है ये? तो ये ईशान किशन शुभमन गिल से पहले बनाए था। शुभमन गिल ने पहला दोहरा शतक सबसे कम उम्र में बना दिया है। ठीक है, तो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 130। निम्नलिखित में से किस भारतीय संगीतकार ने अपना तीसरा ग्रैमी पुरस्कार जीता? तो संगीतकार जिसने अपना तीसरा ग्रैमी पुरस्कार जीता वो हैं रिकी केज। किसने जीता है? रिकी केज ने जीता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपके 131। निम्नलिखित में से कौन सा शहर काला घोड़ा काला कला महोत्सव से संबंधित है? कला घोड़ा काला घोड़ा कला महोत्सव से संबंधित जो राज्य है वो है आपका मुंबई। कौन सा है? मुंबई है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 132 पर। किस पर? 132 पर क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से किसने National Geography Pictures of the Year जीता? कार्तिक सुब्रमण्यम, साज जंग, कल्याण वर्मा, संदेश कुदुर। तो ये जीता है कार्तिक सुब्रमण्यम ने। नेक्स्ट चलते हैं 133। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा आईपी सूचकांक 2023 में भारत का स्थान क्या है? चालीसवां, बयालीसवां, तैंतालीसवां या चवालीसवां? तो आईपी बौद्धिक सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? तो भारत का स्थान मित्रों है बयालीसवां। क्या है? बयालीसवां। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 134। निम्नलिखित में से किसे विश्व बैंक समूह के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? विश्व बैंक के समय अध्यक्ष बनाए गए हैं भारतीय मूल के अजय बंगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 135। 135 क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तित्व अपने क्षेत्र से संबंधित नहीं है? कनक रेले मोहिनीअट्टम से संबंधित हैं, ये बिल्कुल सही हैं। ठीक है, जैस्मिन एल्ड्रिन लॉन्ग जंपर हैं, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर भारतीय खेल के निशानेबाज हैं, रचित रविंद्र, तो रचित रविंद्र जो हैं वो शतरंज नहीं क्रिकेटर से संबंधित हैं। कौन है? क्रिकेट है न्यूजीलैंड के, तो ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36। विघ्नेश एनआर खिलाड़ी है हॉकी के, क्रिकेट के, शतरंज के, फुटबॉल के। तो विघ्नेश एनआर जो खिलाड़ी हैं वो शतरंज के खिलाड़ी हैं। किसके हैं मित्रों? शतरंज के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट चलते हैं 137 क्या है? निम्नलिखित में से किसने विक्ट्री सिटी उपन्यास लिखा? अरुंधति राय, विक्रम सेठ, किरण देसाई, सलमान रुश्दी। तो ये विक्ट्री सिटी के तौर पर लिखा है उपन्यास सलमान रुश्दी ने। किसने लिखा है? सलमान रुश्दी ने, विक्ट्री सिटी। ठीक है, ये उनका पंद्रहवां उपन्यास है। याया त्योसो झील हाल ही में चर्चा में रही, यह स्थित है लद्दाख में, अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम में या हिमाचल प्रदेश में। तो ये झील जो है वो लद्दाख में है जो चर्चा में रही। ठीक है, 4820 मीटर की ऊंचाई पर है। ठीक है, पक्षियों का स्वर्ग के तौर पर ये जानी जाती है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 139। इसमें से किस फिल्म ने वर्ष 2023 में बाफ्टा पुरस्कार जीता? किस फिल्म ने बाफ्टा पुरस्कार? बाल क्वाइन quiet on the western front, the Banshees of Inisherin, everything everywhere all at once, Elvis. तो बाफ्टा पुरस्कार इसमें से जिस फिल्म ने जीता है वो है all quiet on the western front. ठीक है, किसने जीता? ऑल क्वाइट फ्रंट। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के बारे में बात करें तो ये जीता है कैट ब्लैंसेट ने, कैट ब्लैंसेट ने जीता है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 140। नीति आयोग के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो नीति आयोग के नए सीईओ बनाए गए हैं बी वी आर सुब्रमण्यम। कौन बनाया गया है? B V R Subrahmanyam. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 141। निम्नलिखित में से किसके द्वारा 2023 में रणजी ट्रॉफी जीती गई? सौराष्ट्र, कर्नाटक, बंगाल, मध्य प्रदेश। तो ये जीती गई है किसके द्वारा? सौराष्ट्र के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 142। क्या कह रहा है? राष्ट्र में कौन सा राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 का विषय था? सतत भविष्य के लिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण, वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान, विज्ञान में महिलाएं, एसटीआई का भविष्य। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान, ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 143। निम्नलिखित में से किसे सामाजिक विकास आयोग C S O S C D के बासठवें अध्यक्ष के तौर पर जाना गया है? ऑप्शन ए हैं गौरव अहलूवालिया, प्रतिभा पारकर, रुचिरा कंबोज, दिनेश भाटिया। तो ये जो हैं वो हैं रुचिर कंबोज। कौन है मित्रों? रुचिर कंबोज। नेक्स्ट हैं ऑस्ट्रेलिया ओपन का पुरस्कार एकल खिताब किसने जीता? तो ऑस्ट्रेलिया ओपन जीता है एन जोकोविच, स्टाफनोस सित्सिपास, राफेल नडाल, कार्लोस अल्कराज। तो ये जीता है एन जोकोविच ने। नेक्स्ट हैं निम्नलिखित में से किस स्थान पर लिथियम के भंडार पाए गए हैं? लद्दाख, कोहिमा, दीमापुर या रियासी? तो ये हुआ है कहाँ पर? ये हुआ है रियासी में। कहाँ पर मिले हैं? रियासी। तो रियासी जम्मू कश्मीर में पाँच पॉइंट छः, पाँच पॉइंट नाइन नाइन मिलियन के भंडार पाए गए हैं। तो ये भारत विश्व के सभी भंडारों का लगभग 5.7% है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46 क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति भवन का मुगल गार्डन का नया नाम है? तो राष्ट्रपति भवन के मुगल गार्डन का नाम अमृत उद्यान कर दिया गया है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 147 भारी भूकंप के दौरान तुर्की और सीरिया में सहायता के लिए भारतीय सेना द्वारा कौन सा अभियान चलाया गया? ऑपरेशन गंगा, ऑपरेशन राहत, ऑपरेशन दोस्त। तो कौन सा चलाया गया था? ऑपरेशन दोस्त। कौन सा मित्रों? ऑपरेशन दोस्त। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 निम्नलिखित में से किसके द्वारा the poverty of political economy का उपन्यास लिखा गया? तो पॉलिटिकल ऑफ इकोनॉमिक इकोनॉमी का उपन्यास लिखा है मेघनाथ देसाई के द्वारा। किसके द्वारा? मेघनाथ देसाई के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 149 ठीक है, तर्कस अभ्यास किसके बीच आयोजित किया गया था? एनएसआईसीजी विशेष आर्मी, अमेरिका अभियान, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड और अमरीकी विशेष अभियान बल, भारतीय वायुसेना, जापान वायुसेना और राहुल यूनाइटेड। तो तर्कस अभ्यास सुरक्षा गार्ड एनएसजी और अमेरिका के बल के साथ सहयोग से किया गया था। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, विश्व आर्द्रभूमि दिवस वर्ल्ड वेटलैंड डे 2023 की थीम क्या थी? तो इसकी theme wetland restoration, wetland action for people and nature, wetland water, wetland biodiversity. तो मित्रों इसकी थीम थी वेटलैंड रिस्टोरेशन। क्या थी? वेटलैंड रिस्टोरेशन। तो मित्रों इस तरह आज हम लोगों ने UPPCS के लिए drishti ias संस्थान का मॉडल टेस्ट पेपर संख्या पहला सॉल्व किया है।
और शीघ्र ही अन्य पेपरों को भी और अन्य संस्थाओं के पेपरों को भी हम लोग अपलोड करेंगे। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। और जहां तक आपके मैसेजेस आ रहे हैं कि इसका पीडीएफ, तो इसका पीडीएफ के बारे में मैंने आपको बताया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है हमारे टेलीग्राम चैनल का, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए और अपने मित्रों को भी ज्वाइन कराइए, जिससे आपको नए अपडेट और नए मॉडल टेस्ट पेपर के तौर पर शीघ्र ही प्राप्त होंगे। और इसके साथ ही आपके शीघ्र ही डाउट सेशन विभिन्न क्षेत्रों के, जैसे आपका पॉलिटी का, इकोनॉमी का, History का हम लाने वाले हैं। हमारी टीम इस पर वर्क कर रही है, शीघ्र हम लेके प्रस्तुत होंगे आपके सामने। तो आपके बहुत बहुत प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि।